नमस्कार दोस्तों, welcome back to your trading channel trading with Rohan. दोस्तों आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही एक यूनिक और नई स्ट्रेटेजी लेकर आया हूँ। इस स्ट्रेटेजी को आपको कंटिन्यूसली फ्रेंड्स प्रैक्टिस करना होगा, तब आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल पाएगा। और ये स्ट्रेटेजी किस तरह से है और वो कैसे काम करते हैं ये हम देखने वाले हैं। फ्रेंड्स उससे पहले मैं बता दूं, ये मेरी यूट्यूब की चैनल है, अगर आप इसे नहीं सब्सक्राइब किए तो क्विकली अभी के अभी प्लीज़ एक सेकंड लगेगा सिर्फ सब्सक्राइब बटन क्लिक करने का, तो सब्सक्राइब कर ले। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे लर्निंग वीडियोस है, how to get thirty to fifty points in bank Nifty, swing trading किस तरह से किया जाता है, यहाँ पे मैंने आपको स्क्रीनर्स भी शेयर किए हैं, यहाँ पे तो रेडीमेड स्टॉक्स आपको मिल जाते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे लर्निंग वीडियोस मैं शेयर करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा, आप सीखोगे और आप आगे बढ़ोगे। तो चलिए फ्रेंड्स क्विकली बढ़ते हैं हमारी स्ट्रेटेजी की तरफ। फ्रेंड्स हमारी स्ट्रेटेजी में हमको ट्रेड किस तरह से करना है, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया ये बैंक निफ्टी का चार्ट दिख रहा है, बट यहाँ पे कुछ एवरेजेस आएंगे या मूविंग एवरेजेस आएंगे जिसको हम यूज करने वाले हैं। तो let's say suppose ये moving average है एक, और ये दूसरा moving average इस तरह से कुछ क्रॉस ओवर करता है। तो फ्रेंड जहां पे क्रॉस ओवर करता है ना, ये देखिए यहाँ पे, अगर ये यहाँ से मार्केट अपसाइड जा रहा है तो ठीक है, हम यहाँ पे ब्लू कैंडल बना और ये मार्केट अपसाइड जा रहा है तो हम यहाँ पे बाय का सिग्नल लेंगे। अगर let's say suppose market नीचे की तरफ जा रहा है, जैसे ये यहाँ से गया एंड then market ने इसको इस तरह से कट किया, तो यहाँ पे जब ये क्रॉस ओवर कर रहा है तो यहाँ पे हम सेल का ट्रेड लेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये इसमें किस तरह से ट्रेड करना है ये मैं ज़रूर आपको बताने वाला हूँ विथ इंडिकेटर, और और भी डिटेल शेयर कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में जो इंडिकेटर हम यूज़ करें उसकी सेटिंग्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कौन सा इंडिकेटर है और किस तरह से हम यूज़ कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं इंडिकेटर टैब में जाऊंगा और यहाँ पे मैंने सेव कर दिया है। फ्रेंड्स इस इंडिकेटर का नाम है नारदया वाट्स वाटसन करके, रिलेशनल क्वाड्रेटिक कर्नल करके। तो ये देखिए यहाँ पे दो इंडिकेटर है, तो मैं दोनों इंडिकेटर को अभी यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स डिफरेंस क्या है दोनों इंडिकेटर में ये भी बता दूं। देख सकते हैं फ्रेंड्स आपको लुक बैक विंडो यहाँ पे एट दिख रहा है, रिलेटिव वेट एट है और रिग्रेशन बार ट्वेंटी फाइव है। तो फ्रेंड्स अभी आपको अगर आप स्कैल्पिंग नहीं करना चाहते, आप पोजिशनल ट्रेड लेना चाहते तो आपको ये सेटिंग्स है, ये आपको एट एट एंड ट्वेंटी फाइव रखनी होगी। अगर आप स्कैल्पर नहीं है, आपको पोजिशनल ट्रेड लेना है, क्विक एंट्री क्विक एग्जिट, तो आपको ये लेना होगा double one that is eleven, weighting average is one और रिग्रेशन बार इज थ्री. अगर आप स्कैल्पिंग है, आपको क्विक चाहिए ten point, twenty point, thirty point, तो आप ये सेटिंग्स यूज कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं आपको ये वाली सेटिंग्स के साथ बताऊंगा। यहाँ पे हम लोग स्कैल्पिंग वाली टेक्निक के साथ देखेंगे।
और फ्रेंड्स यहाँ पे इस इस नारदया वाटसन इंडिकेटर के साथ मैंने कोड करके यहाँ पे moving average भी ऐड कर दिया है। ये सिंपल moving average है, जो नाइन है वो आपको चेंज करके थर्टी नाइन रखना है। This is for both. आप वो ये वाला इंडिकेटर यूज करोगे तो फिर भी थर्टी नाइन करना है, ये वाला इंडिकेटर यूज करोगे तो फिर भी थर्टी नाइन ही करना है। और फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो moving average है इसको रेड कर देना है एंड इसको मैं थोड़ा बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमारी मूव रेड वाली लाइन moving average है एंड ये जो रेड एंड ग्रीन वाली है वो हमारी रिलेशनल क्वाड्रेटिक कर्नल करके इंडिकेटर है, जिस जिसने बनाया है नारदाया वाटसन ने, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये मैं यहाँ पे चार्ट पे लेके आया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम ये इसको देख के ट्रेड देखने वाले किस तरह से ट्रेड करना चाहिए हमको। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कभी भी ये जिस तरह से इस तरह से जब क्रॉसओवर देता है for in higher time frame, आप 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम यूज कर सकते हो इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स जब भी ये क्रॉसओवर देगा, ये देखिए मैंने जैसे बताया था यहाँ पे देखिए, एक सेकेंड हम दूसरा लेंगे, ये ब्लू वाला लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरह का क्रॉसओवर होता है, इस तरह का, तब हम क्या करने वाले, हम यहाँ पे सेल का ट्रेड इनिशिएट करेंगे ओवर here. SL क्या होगा, हाई ऑफ the candle रहेगा, या अनटिल अनलेस ये इस तरह से क्रॉसओवर नहीं देता तो ठीक है फ्रेंड। जब ये क्रॉसओवर देगा तब सेल का ट्रेड लेना है, जब ये इस तरह से क्रॉसओवर देगा तब बाय का ट्रेड लेना। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अभी हमारा एक सेल ट्रेड बन रहा है, यहाँ पे देखिए क्रॉसओवर हो चुका है एंड फर्स्ट कैंडल पे आप सेल ट्रेड को इनिशिएट कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपने सेल ट्रेड इनिशिएट किया, देखिए लो कितना हो रहा है, 128 पॉइंट्स का इसने लो बनाया है। देखिए अगर हमने एंट्री यहाँ पे ली होती, ठीक है, तो हम हमको मिनिमम फर्स्ट कैंडल पे, पहले कैंडल पे 100 पॉइंट मिल जाते। अगर आप फर्स्ट कैंडल पे ट्रेड नहीं लेते, लेट से आपने सेकंड कैंडल पे ट्रेड इनिशिएट किया है, तो आप अपना एसएल किस तरह से सेट करोगे, तो आप अपना हाई ऑफ this candle आप एसएल सेट करोगे, that is swing high, ये आपका एसएल होगा। एंड स्टॉप लॉस क्या रखोगे, स्टॉप लॉस आपका ये रहेगा एंड आप एंट्री यहाँ पे ले रहे हो, तो हम शॉर्ट ट्रेड देखते हैं पहले। तो ये हमारा शॉर्ट ट्रेड इस तरह से होगा। Risk to reward ratio one is to one का हम मिनिमम रख सकते हैं, ठीक है, और ये आपका एसएल है। तो देखिए फ्रेंड्स वन is to one का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे मैंने रखा है, जो कि अराउंड ये कैंडल पे ख़त्म हो जाता है। तो देखिए friends risk to reward ratio हमको इस तरह से लेना है। हमने हाई ऑफ this candle को एसएल माना है अपना एंड हमने ये वाले कैंडल पे एंट्री लिए और ये वाले कैंडल पे हम लोग एग्जिट कर रहे हैं, जो कि लो ऑफ this candle ही है। तो इस तरह से आपको ट्रेड करना है। जब भी इस तरह से क्रॉस ओवर होगा नेक्स्ट कैंडल पे आप इनिशिएट करोगे, swing high would be your SL.
ठीक है फ्रेंड्स, अभी आगे देखते हैं बाय ट्रेड किस तरह से इनिशिएट करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये वाले कैंडल पे हमको यहाँ पे क्रॉस ओवर मिल चुका था। ये देखिए यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है। अगर यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है, अगर आप 315 या 330 हो रहा है तो आपको ट्रेड इनिशिएट करना है तो ही कीजिए, यहाँ पे ज़बरदस्ती नहीं है। देखिए अगले दिन क्या हुआ, क्रॉस ओवर होने का अगले दिन गैप अप ओपनिंग हुआ है। ये देखिए गैप अप ओपनिंग है यहाँ पे, तो आपको एक साथ तुरंत प्रॉफिट मिल गया गैप अप ओपनिंग पे। और हम और भी ट्रेड देखेंगे। देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, अभी 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम है। आप बोलोगे कि इसमें किस तरह से एक टेक्निक में बताता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे क्या करेंगे, 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे हम लोग क्रॉस लाइन यहाँ पे सिलेक्ट करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं क्रॉस लाइन सिलेक्ट किया, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये वाले कैंडल पे क्रॉस ओवर हो चुका है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इसे क्लिक कर दिया, तो यानी कि क्या ये प्लस सिंबल बन चुका है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए क्रॉस ओवर हुआ है, क्रॉस ओवर वाले कैंडल पे हम लोग ट्रेड को इनिशिएट कर रहे हैं। अब मैं क्या करूंगा, 15 मिनट्स के 5 मिनट्स टाइम फ्रेम में आ जाऊंगा और मैं देखूंगा वो प्लस साइन कहाँ पे बना है। तो अगर आप देखोगे 15 मिनट्स के ट्रेड पे देखिए ये प्लस साइन ये वाले कैंडल पे बना था। तो अब हम ये वाले कैंडल पे ट्रेड लेने वाले हैं, which is this candle. Okay, आप देख सकते हैं ये वाले कैंडल पे आप मुझे किस तरह से ट्रेड लेना है। अगर मैं ये वाले कैंडल पे रखता हूँ तो मेरा एसएल क्या होगा, high of this big candle, ये मेरा एसएल होगा एंड मेरा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो रहेगा वन इस टू वन का, या आप one is to one point five भी रख सकते हो, बट आपको वहाँ पे ट्रेल करना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, वन इस टू वन का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो पे हमको एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तो ये यहीं से बैक क्रॉस ओवर दे दिया था, यहाँ से बेरिश हो गया था, देखिए यहाँ पे, बट हम 15 मिनट्स हाई टाइम फ्रेम में जाके मोर कंफर्मेशन ले रहे। देखिए उसके बाद कितना बड़ा फॉल हुआ इसमें। तो हमको इस तरह हायर टाइम फ्रेम पे देखना है कि ट्रेंड क्या चल रहा है एंड then हमको लोअर टाइम फ्रेम पे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। तो आप 15 मिनट्स में आप एंट्री एग्जिट देखोगे एंड then आप लोअर टाइम फ्रेम में ट्रेड को इनिशिएट करोगे। अभी हम कोई बाय ट्रेड देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये देखिए <clears throat> यहाँ पे ये देखिए क्रॉस ओवर हो चुका है। अब ये कैंडल पे क्रॉस ओवर हुआ है, तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे फिर से क्रॉस हेयर ले लूंगा, ठीक है, ये वाले कैंडल पे, और मैं यहाँ पे रख दिया हूँ, ठीक है। और अब मैं जाऊंगा 5 मिनट्स टाइम फ्रेम पे। जैसे मैंने 5 मिनट्स टाइम फ्रेम पे गया, अब मैं देखूंगा वो क्रॉस हेयर कहाँ पे दिख रहा है मुझे। ये देखिए यहाँ पे है, ये देखिए अब क्रॉस हेयर यहाँ पे आ चुका है। ये देखिए ये वाले कैंडल पे मेरा ट्रेड बनता है। अब देखिए यहाँ पे ऑलरेडी क्रॉस ओवर हो रहा है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी क्रॉस ओवर हो रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें ट्रेड किस तरह से लेंगे। अभी हम यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड ले रहे हैं, तो ठीक है, मैं यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं एसएल किस तरह रखूंगा, एसएल रखूंगा low of this candle, low of this candle, या आप इस कैंडल को भी एसएल रख सकते हो। And risk to reward ratio would be one is to one point five.
अगर अच्छा मोमेंटम है तो 1.5 भी रख सकते हो आप। तो आप देखिए risk to reward ratio one is to one भी मिल रहा है हमको और वन इस टू फाइव का भी मिल रहा है। ये देखिए, तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हमको one is to one point five का ईजिली फ्रेंड्स यहाँ पे मिल रहा है। तो आपको इस तरह से ट्रेड लेना है। अब हम और भी देखेंगे, चलिए निफ्टी में भी देखते हैं। अगर बैंक निफ्टी में देखा तो निफ्टी में भी ट्रेड्स को देखते हैं। तो निफ्टी में हम 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे फ्रेंड्स। निफ्टी में आ चुके हैं। अब निफ्टी में आप देखोगे तो यहाँ पे एक अच्छा खासा ट्रेड बनता हुआ दिख रहा है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे क्रॉस डाउन हुआ है। तो आप क्या करोगे, आप जैसे ये क्रॉस डाउन हो रहा है आप यहाँ पे इसे क्लिक करके ये क्रॉस हेयर लगा दोगे एंड then आप फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पे जाओगे। जैसे ही आप फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पे जाओगे ये आपको बता देगा कि यहाँ पे हमको कौन से कैंडल में ट्रेड बनता हुआ दिख रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाले कैंडल में ट्रेड बनता हुआ दिख रहा है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसे हम शॉर्ट, शॉर्ट पोजीशन पे जाएंगे, ठीक है। हाई ऑफ दिस कैंडल हम एसएल रखेंगे and risk to reward ratio would be one is to one का, तो वन इस टू वन या वन पॉइंट फाइव का भी रख सकते हो। देखिए friends, one is to one point five का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो था, बट देखिए उसके बाद देखिए मार्केट किस तरह से नीचे गया है। ये देखिए यहाँ पे पूरा रेड लाइन है, ये देखिए। तो ये स्कैल्पिंग के लिए था, जैसे मैंने आपको बताया ये स्कैल्पिंग के लिए है। देन हम जाएंगे नेक्स्ट के लिए, अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हैं तो ये देखिए जो डिफरेंस है वो डिफरेंस भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए अभी हम नॉर्मल इंडिकेटर पे देखते हैं, दैट इज नॉर्मल वाले इंडिकेटर में क्या डिफरेंस है। तो मैं अपनी स्क्रिप्ट में आ जाता हूँ, मैं यहाँ पे नॉर्मल वाला इंडिकेटर लेता हूँ और यहाँ पे मुझे एक्स्ट्रा moving average लेना पड़ेगा, दैट इज moving average. तो मैंने यहाँ पे moving average ले लिया है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑलरेडी है आई थिंक. हम्म, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑलरेडी सेट किया हुआ ही है। तो ये देखिए आपको यहाँ पे सेटिंग रखनी है eight, eight and twenty five for positional trading and moving average आपको थर्टी नाइन लेनी है normal which is closing one. And देखिए आपको इस सेम वे में इस तरह से भी आप ट्रेड कर सकते हो। अब हम निफ्टी देख रहे थे तो हम निफ्टी में ही देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स निफ्टी का ट्रेड देखते हैं, that is on fifteen minutes time frame. एक बुलिश ट्रेड देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे बुलिश ट्रेड है, देखिए यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ है, देन अ बिग रैली. यहाँ पे भी देखिए क्रॉस ओवर हो रहा है एंड देन देखिए बड़ी रैली आ रही है। यहाँ पे भी देखिए, तो हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में भी देखते हैं स्मॉलर टाइम फ्रेम में किस तरह से ट्रेड मिलता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हुआ है, क्रॉस ओवर हुआ है। कहाँ पे हुआ है, ये वाले कैंडल पे। एंड एस एल क्या होगा, लो ऑफ दिस कैंडल. ये आपका एस एल है, ये आपकी एस एल की लाइन है। तो मैं यहाँ पे एस एल की लाइन भी बता देता हूँ। ये देखिए इस तरह से देखिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, आपको प्राइस एक्शन देखना है यहाँ पे। देखिए हम क्या करेंगे, हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे, यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है, एस एल हमारा ये रहेगा, risk to reward ratio one is to one point five या वन इस टू वन का रख सकते हो आप। ये देखिए ये देखिए किस तरह से मूवमेंट हुआ। उसके बाद देखिए, और उसके बाद देखिए यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ है, देन अ फॉल। ये देखिए यहाँ पे फॉल देखिए। तो आपको इस तरह से क्रॉस ओवर करके आपको ट्रेड इनिशिएट करना है। आप इसे हायर टाइम फ्रेम में भी थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में भी यूज़ कर सकते हो, अगर आपको थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में यूज़ करना है। देखिए यहाँ पे बहुत ही मस्त तरह का क्रॉस ओवर हुआ है एंड देन रैली मिली है। Thirty minutes is more than enough. अगर आप यहाँ से एक कैंडल भी पकड़ लेते हो ना, यहाँ पे एक क्रॉस ओवर कैंडल, देखिए आपने आपको एग्जांपल पे दिखा देता हूँ। ये देखिए ये क्रॉस ओवर कैंडल आपने पकड़ लिया है, ठीक है। अब मैं इसको जाके फाइव मिनट्स में देखूंगा ना तो ये बहुत अच्छा प्रॉफिट देगा मुझे। चलिए देखते हैं, ये भी, ये देखिए यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। ये देखिए, ये देखिए, ये वाले कैंडल पे आपका ट्रेड इनिशिएट करना था, ये वाले candle which is this green candle. चलिए यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करते हैं एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड। एसएल क्या रहेगा, सॉरी ये लॉन्ग ट्रेड है, हम शॉर्ट ट्रेड लेते हैं। शॉर्ट ट्रेड मैंने लिया है, ये देखिए ये आपका एसएल है and risk to reward ratio देखिए आपको कितना बड़ा मिल रहा है। और यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करते कितना पॉइंट मिले अप्रॉक्सीमेट। अगर हम अप्रॉक्सीमेट करके तो 127 पॉइंट्स का बैंक निफ्टी में आपको प्रॉफिट बनता हुआ दिख रहा है, दैट इज 120 पॉइंट्स अप्रॉक्सीमेट। तो देखिए फ्रेंड्स रिस्क कितना है और रिवॉर्ड कितना है। तो आप इतने ऐसे करके हायर टाइम फ्रेम में ट्रेड को देखिए एंड लोअर टाइम फ्रेम में ट्रेड को इनिशिएट कीजिए। तो आपको इस तरह से इस कैंडल को यूज़ करना है और ट्रेडिंग सेटअप करना है। नारदा या वाटसन करके इंडिकेटर अवेलेबल है यहाँ पे इंडिकेटर टैब में। अगर आपको मूविंग एवरेजेस के साथ, अगर आप ऐसा लिख दोगे यहाँ पे ना एन ए डी ए, ये देखिए ये रहा, ये रहा, ये वाला इंडिकेटर है 494 जिस पे है, इसको क्लिक करोगे तो ये इंडिकेटर आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको मूविंग एवरेजेस के साथ वाला इंडिकेटर चाहिए, क्योंकि इसमें हम लोग मूविंग एवरेजेस भी यूज़ कर रहे हैं, तो आप ये वाला इंडिकेटर यूज़ कर सकते हैं। ये मैं अपने Telegram के ग्रुप में शेयर करने वाला हूँ, ठीक है friends. Thank you for watching trading with Rohan.